हालो फ्रेंड्स आज मैं जो आपको मुवी एक्सलिन करने वाला हूँ या एक साइकोलोजिकल थ्रीलर प्लस मर्डर मिस्ट्री है आज के मुवी का नाम स्पाइडर फोरेस्ट जो 2004 की एक कोरियन मुवी है इस मुवी के बारे में बहुत सारे लोग को पता नहीं है पर अगर पता चला तो हल्यूड के बहुत सारे बेस्ट मुवी को ये पीछे छोड़ देगी मूवे में आपको लग सकता है कि हो कहा रहा है पर लास्ट में सब चीजे में आपको explain करूँगा तो चलिए इस complex मूवे को explain करना start करते है मूवे start होती है और हमारा main character जिसका नाम है क्यांग ये जंगल से जाता हुआ में दिखता है इसी जंगल का नाम spider forest है जंगल में एक घर होता है जिसके पास वाता है यहाँ दर्वाजा खोल कर देखता है तो एक आदमी का वहां murder हो चुका होता है ये बहुत ही डर जाता है इसे को जावा जाती है और ये अंदर जला जाता है अंदर जाने के बाद एक औरत का भी murder हो चुका होता है इस औरत को जानता है यह हमारी औरिंग में इन कारक्टर है जिसका नाम अता है सुयंग सुयंग कहती है कि उसे डर लग रहा है उसे सब जगा spider दिखाई दे रहे होते है कैंग जब खिड़की में देखने के लिए जाता है तो वहाँ कोई था जो अब भाग रहा है यहाँ पर कैंग को murder weapon भी मिलता है कैंग इसके पीछे भागते भागते जाता है पर यह आदमी कैंग को ही जखमी कर देता है कैंग बेहोश हो चुका था पर थोड़े टाइम बात वो फिर से होश में आ जाता है यह आगे चलती चलते रोड के टरनल तक आ जाता है यहाँ पर फिर से उसे वही आदमी दीखता है यह उसके पास जाना जाता है पर इस टरनल में एक काड़ी आकर उसे ठोक देती है अब यह एक्सिटन किसी ने रिपोर्ट कर वाया था और कैंग होस्पिटल में है इस पर सरजरी वेगरा होती है और यह अनकॉंशिस होता है थोड़ टाइम गुजर जाने के बाद यह फिर से होश में आ जाता है डॉक्टर इसके पास पोचते है और इसे सवाल पुछने लग जाते है कैंग के वाइफ के फोटो उसके पॉकिट में थी उसके बारे में पूछते है कैंग सिर्फ एकी चीज़ बोल रहा होता है कि वहाँ सब लोग मरकर पड़े हुए है वो इसे स्पाइडर फोरेस्ट जाना पड़ेगा वो पुलिस को कॉल करने के लिए बोल रहा होता है कैंग के एक अच्छा फ्रेंड होता है जिसका नाम होता है किम इस मुवे में भी फिर से किम नाम आ ही गया किम पुलिस ओफिसर है तो कैंग से मिलने के लिए आता है कैंग फिर से spider forest के बारे में कहता है और वहाँ dead bodies है इसे उसे बता देता है कैंग धुनला धुनला बोलता है कि मैं realize कर रहा हूँ कि वो मैं ही था इस statement का meaning आपको अभी पता नहीं चलेगा पर last में सब कुछ clear हो जाएगा इस murder scene को देखकर इने पता जलता है कि यह जो bodies है यह बहुत दिनों से यहाँ थी हमने अभी-भी murder scene पर कैंग को देखा था तो यह कैसे possible हो सकता है अब next scene में हमें देखता है कैंग hospital से उट जाता है और वो अपने घर तक आ जाता है यह बहुत ही injured है पर इसे कुछ याद नहीं आ रहा सब कुछ याद करने कोशिश वो कर रहा होता है उसे फिर उसके wife के साथ जो एक memory थी यह याद आती है इस memory में कैंग को एक पुरा सपना आया था इस सपने के वज़े से रात में उटकर वो बेट चुका है थोड़ी देर में उसकी wife भी उटकर आ जाती है सुजिन कैंग से कहती है कि इतना वक्त तुम क्यू कर रहे हो कैंग कहता है कि तुम्हारे शोग के लिए में आना जाता हो सुजिन का शोग फॉरें में होता है और वो काम करकर जल्दी से वहाँ पोशना जाता है यह सच मुझ है इस अजीब से सीन के बाद कैंग की wife मर चुकी है और एक office के party में कैंग हमें दिखाई देता है कैंग दुखी है तो बहुत सारी दारू पी रहा होता है यहाँ पर हमारी और एक main character आती है जिसका नाम होता है सुयंग जो plane crash हुआ था इसे crash में सुयंग के father भी मर चुके थे यह कैंग को वहाँ से ही जानती है कैंग को जब यह देखती है तो उसे बहुत बुरा लगता है यह दोनों गम में है तो उसके पास आकर बैठ जाती है उसे पुछती है क्या तुम मुझे जानते हो इसके बाद कैंग यहाँ से उटकर चला जाता है यह बहुत ही ड्रंक है तो घर नहीं जा सकत तो बार के बाहर ही बैठता है पार्टी जब खतम हो जाती है तो सुयंग उसके पास आती है उसे उसके घर ले कर जाती है कैंग फिर हमसे खहता है मैं उससे पहले कभी मिला नहीं था पर उसके साथ मुझे बहुत ही comfortable लगा उसके बाद बहुत सारी राते मैं उसके साथ गुजरने लग गया आदते बहुती बुरी चीज़ होती है इन दोनों को एक दूसरे की आदत हो गई अब एक साल गुजर चुका था ये दोनों एक दूसरे के साथ ही रहने लग गए कैंग कभी भी अपने काम में ज़ादा sincere नहीं था वो एक टिवी शो पर काम कर रहा था उसकी editing उसने complete नहीं की थी इसने ये सब चैनल पर डाल दिया और जब चल रहा था तभी editing कर रहा था इसकी बज़े से अपने बॉस के साथ ये trouble में आ चुका है कैंग का बॉस उसे कहता है कि अगले शो में तुम नहीं होंगे एक लास्ट शो कैंग को करना है और ये शो spider forest और बेस्ट है कैंग को फिर एक अजीब कॉल आता है इसमें वह आदमी बोलता है कि जिस लड़की के साथ तुम सो रहे हो तुम्हें लगता है कि वो तुम्हारी तरह ही है पर तुम बहु होता है इसके बाद रात में कैंग फिर से सुयंग से मिलता है उसे आज रात प्रपोस कर देता है सुयंग इस पर सोचने वाली है कैंग फिर हम से कहता है कि उस रात के बाद सुयंग ने मुझे कुछ भी जवाब नहीं दिया अब थोड़े दिन गुजर चुके है और कैंग spider forest की investigation करने के लिए एक गाव में आ जाता है इस गाव में आकर उसे लड़की से बात करनी होती है इस लड़की का फोटोग्राफिक का studio है कैंग इस लड़की को कहता है कि spider forest के बारे में मैंने बहुत सारी चीज़े सुनी है मुझे तुम अपना सिर्फ experience बताना इस लड़की क साथ वो बाच्चित करता है और अपने लिए पासवर्ट फोटो भी निकाल लेता है इस लड़की को कहकर जाता है कि उसके story लेने के लिए ये कल फिर वापस आएगा इस लड़की भी हमारा main character है और इसका नाम हम Daisy रखेंगे कैंग जब कार में होता है तो उसे फिर से उसी mysterious आदमी का कौल आता है उसे कह रहा होता है कि सुयंग ने तुम्हें मना कर दिया पर उसका एक आदमी के साथ अफेर चल रहा है क्या तुम उसके रिए curious नहीं हो कि उसे बता देता है कि spider forest में ही वो एक आदमी से मिलने वाली है एक जगा पर खैंग रुकता है और सुयंग की क चल रहा था इस घर के storage room में कैंग आता है यहाँ उसे वेपन मिलता है यह बहुत ही गुसा होता है और अंदर जाकर इन्हें उसे मारना होता है यह दरवाजे के पास आता है पर तभी उसे कुछ आवाजे सुनाए देती है यह रूख जाता है और इस आतमी की बीचे पढ़ यह पीछा करते हुए ही एक पल उसे जंगल में डेजी भी दिखती है यह किसी को ढूण नहीं पाता डिस्पॉंटेड होकर गाड़े में बैट जाता है यहाँ पर एक spider उसे काट लेता है फिर से present दिखाया जाता है और यह जो उसके साथ incident हुआ था और डेजी के बारे में भी कैंग कीम को बता रहा होता है फिर से हम पास में चले जाते है और कैंग डेजी के पास आया हुआ है spider ने उसे काट लिया था तो उसके तवियत अब जरा खराब हो रही है डेजी के पास आकर वो पुछता है तुमारी यह जो मशिन है क्या तुम मुझे चलाना सिखा सकती इसे बुखार है इसे मेडिसिन लाकर देती है इसके बाद डेजी का इंटर्यू स्टार्ट होता है और डेजी अपनी स्टोरी सुनाने लग जाती है यह कहती है जब मैं छोटी थी और स्कूल में थी तो भाह एक लड़का आया था इन दोनों की फ्रेंड्शिप हो गई अच्छा फ्रेंड बन गया खेलती खेलती एक दिन डेजी इस लड़के अपने घर लेकर आए घर जाकर वो स्टोरेज में छुप गये इने कुछ आवाज आने लगए तो यह दोनों घर में देखने लग गये मदर फादर इंडिमेट हो गये पर उसके बाद डेजी के फाद में फ्लोट होने लगे यानि कि यह लड़की मर चुकी थी इसके बाद यह लड़का इस शेहर से बाहर निकल गया इस्टोरी खतम होती है पर कैंग की तवियत और भी खराब हो जाती है कैंग वही सो जाता है और डेजी उसे हेल्प करती है यहां नीन में फिर से उसे अपनी वाइफ की याद आती है कैंग थोड़ी देर बाद उठता है जो रोल उसे स्टेंजर ने डेवलप करने के लिए दिया था यह वो डेवलप करता है जब वो यह फोटोस देखता है तो यह उसकी ही मेमरीज होती है यह देखकर उसे जादा को समझ मनी आता थोड़ी देर में वहाँ डेजी आ जाती है अब यह ठीक हो चुका है तो डेजी उसे बुछती है क्या हम खाना खानी के लिए कही बाहर जाए यह दोनों फिर रोपे में आ जाते है यह रोपे बीच में ही बन पड़ जाता है डेजी फिर इस फोरेस्ट को स्पाइडर फोरेस्ट को बुला करत यह कहती है, इस spider spirits को represent करते हैं, जब भी कोई मरता है पर उसे प्यार करने वाला कोई नहीं होता है, तो यह सब souls directly spider में convert हो जाते हैं, यह spirits कभी भी मरती नहीं और as a spiders ही जीती रहती है, इन spirits को अगर कोई याद करता है, तो उसके बाद ही यह free होती है, इसके बाद Daisy और Kang दोनों spider forest में आ जाते हैं, Kang आसपास देखता है, तो डेजी आचाना कायफ हो चुकी है, डेजी को यह ढूनता है, पर थोड़ी देर में रात हो जाती है, ढूनते ढूनते फिरसे उसी घर में आ चुका है, जहां सुयंग मरी होई थी और उसकी लाश उसे मिली थी, यह सब चीजे Kang अपने फ्रेंड कीम को बता रहा होता है, Kang बहुत ही इंजोर्ड है, तो यह बताते बताते ही उसके तवियत और भी खराब हो जाती है, उसे फिर से हॉस्पिटल में ले जाया जाता है, ऑफिसर कीम सब चीजों की इन्विस्टिकेशन करने लग जाता है, Kang की हालत बहुत ही और वो हुस्पिटल में था, पर जब वो फिर से होश्में आया तो हुस्पिटल से भाग गया, फिर से इन्विस्टिकेशन करने लग गया, वो जब डेजी के यहाल आया तो वहाँ कोई भी नहीं था, इस जगहा पर बहुत दीनों से कोई भी रहे नहीं रहा, इसके बाद पता निकालने के लिए, कैंग डेजी के स्कूल में पहुच जाता है, यह सब रेकॉर्ड से गरा निकालते हैं, टीचर गहे थे कि जो वहाँ बुरा हुआ, कैंग को लग रहा होता है कि डेजी के फादर ने उसे मार दिया था, पर यह टीचर उसे समझाता है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था, डेजी के एक बिमारी हुई थी और इसी वज़े से वो मर गई थी, कैंग investigation करते हुए, डेजी के जब studio में पहुचता है, तो वहाँ उसे पता चलता है कि डेजी का studio है ही नहीं, कैंग के फादर ही स्टोडियो को ओन करते थे और अब यह कैंग का है, डेजी कुछ भी बिलिवनी होता ये कैंक खुदी है और उसे ये सब याद आ रहा है कैंक फिर गर के पास जाता है और उसे याद आता है कि ये वही था उसने वरडर वेफन लिया था और सूूयंग और वोज को मान डाला था मैं फिर ज़्यादा कुछ लेट नहीं हुआ है कैंग अभी भी इस forest से निकल सकता है वो उसे फिर एक केव के पास लेकर आए डेजी उसे बोलती है कि इस केव में तुम जाओ तुमें एक डोर मिलेगा डोर ओपन करकर एक आदमी से तुम मिलोगे इसे मिलने के बाद तुम्हारे सब question answer हो जाएंगे कैंग फिर अंदर जाता है और cars के tunnel में ही पहुच जाता है movie के first में हमने देखा था कैंग injure हो चुका था और tunnel में आ चुका था tunnel में एक आदमी को उसने देखा उसके पीछे वो भाग रहा था ये आदमी उसके खुद की ही copy थी ये उसके पीछे गया पर जाते हुए ही उसका accident हो गया इसके बाद हम फिर से movie के first में हमें जो दिखा था यही देखते है टैंक का operation हो चुका है और वो थोड़ी देर बाद होश में आ जाता है इस बार जब वो होश में आया है तो उसे सब कुछ पदा चल चुका है इसका मतलब है movie में बहुत सारी चीजे सिर्फ उसकी imagination थी ये जब भियोश था तब सब solve करने ही कोशिश वो कर रहा था उसे याद नहीं था कि सुयंग को उसने ही मारा है इसे solve करते वक्त ये पूरी movie चली है अब हम फिर से movie में जो सब scenes हुए है ये सब कुछ देखेंगे movie के first में उसे सुयंग की body मिल गए और वही उसे murder scene पर दिखा कि वहाँ कोई है इस आद्मी की पीछे हो भागा पर इसी आद्मी ने उसे injure कर दिया भाकते भाकते ड़नल में आ गया पर एक गाड़ी ने उसे टक्रा दिया इस गाड़ी को अगर हम देखेंगे तो ये गाड़ी उसकी ही है जिस आद्मी को उसने देखा था ये वही था इस सीना में समझाता है कि कैंग को बहुती बुरा लगा था इसी वज़े से उसने खुदकुशी कर ली थी इसके बाद में जो सब चल रहा था ये सब उसका सबकॉंशियस था कैंग हॉस्पिटल से घर पर आ गया था अपनी वाइफ को याद कर रहा था उसकी वाइफ के एक याद में उसकी वाइफ यूस से कहती है कि वो एक्सिडर में मर जाने वाली है ये सब उसका सबकॉंशियस उससे बता रहा था इसके बाद सुयंग के साथ उसकी जो भी सब रिलेशनशिप थी ये सचुच में हुआ था इसने सुयंग को प्रपोज किया पर वो हा ना कुछ भी कहने रही थी उसे जो सब मिस्टियरस आदमी के कॉल हा रहे थे यह उसका खुद का सबकॉंशियस था जो उससे बता रहा था कि सुयंग पर उसे बिलीव नहीं करना चाहिया स्योंग के साथ कुछ ना कुछ तो गरवड है यही चीज वो find out करने के लिए forest में गया था मूवे में हमने देखा है कि वो डेजी से मिलता है डेजी उसके बचपन की friend थी जो मर चुकी थी कैंग को लगता है कि डेजी से किसी ने भी प्यार नहीं किया है इसी वज़े से डेजी की spirit spider में trapped हो जुकी है इसी वज़े से उसके subconscious में उसे हमेशा spider दिखते है जो story डेजी ने बताई थी कि उसकी मदर को father ने मार डाला था वर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था actual में डेजी की story यह कैंग की ही story थी कैंग जब छोटा था तो उसके father को छोड़ कर उसकी मदर चली गई थी उसका किसी और आदमे के साथ चकर था इसलिए वो चली गई इसके बाद उसके father ने कभी भी उसकी मदर से संबन नहीं रखे थे यही वो story डेजन कर दी है कैंग के father ने उसकी मदर का murder कर दिया यानि कि कभी भी उसके साथ उन्होंने संबन नहीं रखे और कैंग को भी उसकी मदर से मिलने नहीं दिया यह एक symbolic story थी यह अपनी मदर को भी hit करता है और जिससे वो pair करता है यानि कि सुयंग उसके boss के साथ ही सो रही थी कैंग को बहुत ही बुरा लगा कि उसने murder कर डाला है मुवी के last में हमने देखा है कि Daisy उसे बताती है कि वो अभी भी इस सब को ठीक कर सकता है यह उसका subconscious ही उसे बता रहा था यह उससे कह रहा था कि अगर उसने suicide कर ली तो सब कुछ ठीक हो जाएगा यही कैंग ने किया था पर suicide करने के अडर्म में यह बज़ गया हॉस्पिटल में इस पर सरजेरी विगरा हुई और जब अनकॉंशियस था यह सब चीजे वो याद कर रहा था अब सब कुछ उसे याद आ चुका है तो यही यह movie end हो जाती है यह बहुत ही complex movie थी और इसमें सब कुछ intentional था अब आपको इस movie का सब कुछ suspense पता चल चुका है आप फिर से इस वीडियो को देख सकते है और सब कुछ चीजे आपको अब समझ में आएगी अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगता है